हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं डिज़ाइनर गला। और डिज़ाइनर गला बनाने के लिए सबसे पहले हमें सिंपल गले की कटिंग करनी है। मैं अधिकतर हर वीडियो में सिंपल गले की कटिंग करना आपको बता चुकी हूँ, इसलिए मैं आपको इसमें गला कट करना नहीं बता रही हूँ। अब हमें एक पट्टी लेनी है और इस पट्टी को मैंने ऑरेम में कट किया है। इसकी चौड़ाई मैंने 4.5 इंच ली है। यदि आपको ऑरेम में पट्टी कट करना नहीं आता है तो मैंने चैनल पे अपलोड कर रखी है, आप वहाँ से देख लें। इसके बाद इस पट्टी को हमें फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये सिलाई हम ऊपर से लास्ट तक लगाएंगे। यहाँ से हमें शुरुआत करनी है और पूरी लाइन में ही ये सिलाई लगानी है। इस तरीके से आप इसमें सिलाई लगाएं और सिलाई हमारी एक ही सीध में आनी चाहिए, सिलाई कम ज़्यादा ना हो। कम ज़्यादा होने से फिनिशिंग नहीं आती है। ये हमने सिलाई पूरी लगा ली है और हमने एक तरफ से इसमें सिलाई नहीं लगाई है, लास्ट में नीचे की तरफ से, और जहाँ से हमने इसमें सिलाई लगाई है ऊपर से, यहाँ से हम इसे सीधा करेंगे। ये आप पेन या पेचकस या कैंची की सहायता से इसे सीधा कर सकती हैं। इस तरीके से हमें इसे सीधा करना है। सीधा करने के बाद आप इस पर प्रेस कर लें एक बार ज़रूर। अब हमें कुर्ती लेनी है और कुर्ती को हमने सीधा रखा हुआ है। इसके बाद जो हमारा गला है इसके सेंटर पे हमें मार्क करना है। सेंटर पे मार्क करने के बाद एक जो हम मार्क करेंगे वो हम फोर इंच पे करेंगे। यहाँ पे गले के सेंटर पे रखने के बाद हमें एक मार्क फोर इंच पे करना है। ऐसे मैंने एक मार्क फोर इंच पे किया है। इसके बाद ऊपर से हम नीचे की तरफ एक मार्क करेंगे नाइन पॉइंट फाइव इंच पर। ये हम शोल्डर से नीचे की तरफ कर रहे हैं नाइन पॉइंट फाइव इंच पर। ऐसे मैंने एक मार्क नाइन पॉइंट फाइव इंच पे किया है और सेंटर से पहले मैंने गले के सेंटर पे फोर इंच पे किया और शोल्डर से मैंने नीचे की तरफ नाइन पॉइंट फाइव इंच पे किया। अब मैं आपको पट्टी की लेंथ और बता देती हूँ। मैं डिज़ाइन मैं कितनी लेंथ में बना रही हूँ। मैंने पट्टी की लेंथ ली है एटीन पॉइंट फाइव इंच। यदि आप इससे भी अधिक लेंथ में डिज़ाइन बनाना चाहती हैं तो आप पट्टी की लेंथ अधिक ले सकती हैं। और पट्टी को हमें ऐसे रखना है, जो हमने मार्क किया था नाइन पॉइंट फाइव इंच पे, वहाँ पर हमें इसे ऐसे करना है और इसके बाद हम पट्टी को सीधा कर देंगे। हल्की सी हमें गोलाई करनी है और गले पर हमें पट्टी को ऐसे रखना है ताकि जब हम गले को बनाएं ये पट्टी हमारी गले में सिलाई में आ जाए और ऐसे हम मार्क कर लेंगे। यदि आप इस तरीके से मार्क करना चाहती हैं तो कर सकती हैं, या फिर आप पट्टी को हटा के भी ऐसे गोलाई कर सकती हैं हल्की सी।
इस तरीके से हमने पट्टी को रखा है। अब हम यहाँ पे सिलाई लगाएँगे। जहाँ पे हमने ये मार्क किया है, यहाँ पे हमें ये सिलाई लगानी है। ध्यान रखें, सिलाई हम मार्क की हुई लाइन पर ही लगाएँ ताकि फिनिशिंग आ सके और हमारी जो ये पट्टी है ये टेढ़ी ना हो। तो इस तरीके से हमें इसमें सिलाई लगानी है। मैंने यहाँ पे ये सिलाई लगा ली है। इसके बाद हमें जो ये हमारी पट्टी है, हम हाफ इंच इसे छोड़ना है और यहाँ पे हम हाफ इंच पे एक मार्क करेंगे। हमें इस पट्टी को हाफ इंच छोड़ना है ताकि जब हम इसमें कंगूरा लगाएं तो हम इसे उनके ऊपर फोल्ड कर दें। तो हाफ इंच हम इस पट्टी को ऐसे छोड़ेंगे और तब एक सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई हम इसलिए लगा रहे हैं कि जो हमारी ये पट्टी है इसमें झोल ना आए और फिनिशिंग बहुत अच्छे से आ सके। तो इसके बाद आपको ये दूसरी सिलाई लगानी है हाफ इंच छोड़ने के बाद। और अब हम इसे ऐसे नीचे की तरफ भी पूरी तरह से सिलाई लगा देंगे, क्योंकि जो हमारी ये पट्टी है नीचे से हमारी फोल्ड है, हमने सिलाई लगा ली है और हाफ इंच छोड़ के हमने सिलाई लगाई है। इसके बाद हम इसे ऐसे कट कर देंगे, गले की शेप में ही हमें इसे कट करना है इस तरीके से। इसके बाद हम यहाँ पे कंगूरा लगाएंगे और मैंने कंगूरा पहले ही बना के रख लिए हैं। और यहाँ पे हमें ऊपर की तरफ से एक मार्क वन इंच पे करना है। वन इंच के बाद तब हम इसमें कंगूरा लगाना शुरू करेंगे। ये कंगूरा हमने बनाए हैं और इस पर हमने ब्लैक मोती लगाए हैं और नीचे से हम इसकी अच्छे से फिनिशिंग से हम इसे कट कर लेंगे और हम इन्हें रखेंगे और सिलेंगे। पहले मैं आपको बनाना बता रही हूँ। मैंने कपड़ा लिया है, लंबाई चौड़ाई में बराबर लिया है। इसे मैंने फ़ोल्ड किया है, फिर मैंने इसे दोबारा से फ़ोल्ड किया है और फिर हमें इधर से फ़ोल्ड करना, फिर उधर से फ़ोल्ड करने के बाद ऐसे कंगूरा लगा के आप इसे कट कर लें। और आप इसे स्टिच करने के बाद भी मोती लगा सकती हैं या आप पहले ही मोती लगा के यहाँ पे रख लें। मैंने ये बहुत सारे बना लिए हैं पहले ही। तो अब हमें ऐसे एक कंगूरा लेना है, इस तरीके से हम रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे। ध्यान रखें, यदि आप इस तरीके से इसे ना सिल पाएँ तो ये मोती आप बाद में भी लगा सकती हैं, क्योंकि यदि सिलाई में प्रॉब्लम आए, आप ना सिल पाएँ तो पहले आप कंगूरा बना लें और फिर ये मोती लगा लें सिलने के बाद। और ये हम हाफ इंच की गैपिंग में सिल रहे हैं। एक कंगूरा लगाया है, फिर हाफ इंच की हमने गैपिंग की है और फिर कंगूरा लगाया है और फिर हमें हाफ इंच की गैपिंग करनी है और फिर से हमें इसमें कंगूरा लगाना है। तो इस तरीके से जो हमारी ये पट्टी है इसको हमें पूरे को ही कवर करना है कंगूरा लगाते हुए ऐसे।
मैं आपको फिर से बता रही हूँ, यदि आप इस तरीके से ना सिल पाएँ तो ये मोती आप बाद में भी लगा सकती हैं। पहले आप सिंपल कंगूरा लगा लें, इस तरीके से आप पूरे को ही सिल लें। देखिए इस तरीके से मैंने हाफ इंच की गैपिंग में कंगूरा लगाए हैं, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन आ रहा है। इसके बाद सिंपल गला है वो आप बना लें, क्योंकि गला बनाना मैं आपको इसलिए नहीं बता रही हूँ, हर वीडियो में मैं अधिकतर गला बनाना बता चुकी हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने एक गले को बनाया है, ऊपर पाइपिंग भी लगाई है। देखने में गला बहुत ही सुंदर लग रहा है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।